चलिए आज हम करेंगे क्लास टेंथ मैथ्स का चैप्टर क्वाड्रेटिक इक्वेशंस का एक्सरसाइज 4.2 का क्वेश्चन नंबर थर्ड। काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो ऐसा क्वेश्चन आपको 100% आना चाहिए। तो चलिए पहले क्वेश्चन को अच्छी तरीके से समझ लेते हैं। क्वेश्चन में लिखा है फाइंड द टू नंबर्स, तो हमें दो नंबर्स का पता लगाना है जिनका सम है 27 एंड जिनका प्रोडक्ट है 182। ठीक है, तो चलिए हम ये जो कंडीशन हमें इस क्वेश्चन में दी गई है इसकी हेल्प से हम यहाँ पर एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन तैयार करेंगे, फिर उसको सॉल्व करके हम उसको सॉल्व करके हम दो नंबर्स का पता लगाएँगे जिनका सम 27 है एंड जिनका प्रोडक्ट 182 है। ठीक है, देखिए हमें पता है कि जो स्टैंडर्ड फॉर्म होता है of quadratic equation, quadratic equation का जो स्टैंडर्ड फॉर्म होता है वो होता है x square minus sum of zeros, ठीक है, x plus product of zeros equals to zero. तो ये होता है क्वाड्रेटिक इक्वेशन का स्टैंडर्ड फॉर्म। हम यहां पर ना क्वेश्चन से हिंट लेकर के, क्वेश्चन में जो भी हमको दिया गया है उसको लेकर के हम इस क्वाड्रेटिक इक्वेशन को यहां पर तैयार करेंगे। ठीक है, तो देखिए यहां पर है एक्स स्क्वायर, ठीक है, फिर है माइनस, फिर यहां पर है सम ऑफ जीरोस। क्वेश्चन में हमें गिवन है सम ऑफ टू नंबर्स है 27, तो हम सम ऑफ जीरोस की जगह पे लिखेंगे 27, फिर यहां पर है एक्स, फिर है प्लस, फिर है प्रोडक्ट ऑफ जीरोस। क्वेश्चन में हमें product of two numbers given है 182, तो हम प्रोडक्ट ऑफ जीरोस की जगह पे लिखेंगे 182। ठीक है, आगे इक्वल्स टू में है जीरो। तो देखिए क्वेश्चन में जो कंडीशन हमको गिवन है उसकी हेल्प से यहां पर हमने क्वाड्रेटिक इक्वेशन तैयार कर लिया। ठीक है, अब हम इसको सॉल्व करेंगे एंड दो नंबर्स का पता लगाएंगे। ठीक है, ठीक है, तो हम इसको सॉल्व करके x का वैल्यू पता लगाएंगे, तो जब हमारे पास में x का वैल्यू आ जाएगा तो हमारे पास में दो नंबर्स भी आ जाएंगे जिनका सम 27 होता है, जिनका प्रोडक्ट 182 होता है। ठीक है, तो देखिए भाई हमारे पास में x स्क्वायर का कोएफिशिएंट यहां पर कुछ भी नहीं है, तो यहां पर हम 1 लगा लेंगे। अब हम क्या करेंगे, अब हम इस क्वाड्रेटिक इक्वेशन को ना मिडल टर्म स्प्लिटिंग करते हुए सॉल्व करेंगे। ठीक है, इसके लिए हमें क्या करना पड़ता है, इसके लिए हमें जो सबसे पहला नंबर होता है एंड जो सबसे लास्ट में नंबर होता है, यानी कि जो एक्स स्क्वायर का कोएफिशिएंट होता है एंड जो ये कांस्टेंट नंबर होता है, इसका हमने प्रोडक्ट करना होता है। तो वन इंटू वन एटी टू हमारे पास में हो जाएगा 182। तो हमने कोने कोने वाले नंबर्स का प्रोडक्ट यहाँ पर कर लिया।
अब हम जो ये प्रोडक्ट हमारे पास में यहाँ पर आया है, इसका प्राइम फैक्टराइजेशन करेंगे, ठीक है? टू से डिवाइड करेंगे तो आएगा टू नाइन जा एटीन टू वन जा टू, है ना? अब सेवन से डिवाइड करेंगे तो आएगा थर्टीन, क्योंकि सेवन इंटू थर्टीन होता है नाइन्टी वन। थर्टीन से हम थर्टीन को डिवाइड करेंगे तो यहाँ पर आएगा वन। तो वन एटी टू का हमारे पास में प्राइम फैक्टराइजेशन आ गया, वन एटी टू का आ गया two into seven into thirteen, है ना? ये आ गया हमारे पास में। कोने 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 वाले नंबर्स का हमने यहाँ पर प्रोडक्ट कर लिया, फिर उसका प्राइम फैक्टराइजेशन यहाँ पर कर लिया, जो कि आ गया two into seven into thirteen. अब हमने इसकी हेल्प से इस मिडिल टर्म को स्प्लिट करना है, इसको तोड़ना है, ठीक है? ये जो प्राइम फैक्टराइजेशन यहाँ पर आया, इसकी हेल्प से हमने मिडिल टर्म को स्प्लिट करना है। अब देखिए जो लास्ट वाला नंबर यहाँ पर हमारे पास में, इस क्वाड्रेटिक इक्वेशन में जो लास्ट टर्म है, इसका जो साइन है वो है प्लस। तो हमने क्या करना है, हमने प्लस करते हुए, प्लस करते हुए मिडिल टर्म को स्प्लिट करना है, ठीक है? देखिए कैसे करेंगे, हम क्या करेंगे, लेंगे यहाँ पर टू सेवन जा फोर्टीन, फोर्टीन में अगर हम थर्टीन को ऐड कर लेंगे, टू सेवन जा होता है फोर्टीन, फोर्टीन में अगर हम थर्टीन को ऐड कर लेंगे तो कितना होता है, ट्वेंटी सेवन आता है ना। तो हम ट्वेंटी सेवन को लिख सकते हैं फोर्टीन प्लस थर्टीन, है ना। तो हम ट्वेंटी सेवन को लिखेंगे, यहाँ पर है वन एक्स स्क्वायर यानी कि एक्स स्क्वायर, फिर माइनस यहाँ पर है ट्वेंटी सेवन, ट्वेंटी सेवन को हमने यहाँ पर स्प्लिट कर लिया है फोर्टीन प्लस थर्टीन, तो ट्वेंटी सेवन की जगह पर आएगा फोर्टीन प्लस थर्टीन, ठीक है। यहाँ पर है एक्स, फिर यहाँ पर है प्लस, फिर यहाँ पर है वन एटी टू। देखिए लास्ट वाले नंबर का साइन प्लस था तो हमने प्लस करते हुए बीच वाले नंबर को स्प्लिट किया, फोर्टीन प्लस थर्टीन यहाँ पर लिखा, ठीक है। अब देखिए अगर हम दोनों नंबर्स को ऐड करते हैं, 14 एंड 13 को ऐड करते हैं तो वापस से 27 बन जाता है। अगर हम 14 एंड 13 को मल्टीप्लाई कर लेते हैं, इंटू कर लेते हैं, तो ये कोने कोने वाले नंबर्स के मल्टीप्लाई के बराबर आता है। तो हमने यहाँ पर सही तरीके से इसको स्प्लिट कर लिया है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर है एक्स स्क्वायर, फिर माइनस, माइनस इंटू फोर्टीन हो जाएगा माइनस फोर्टीन, फिर एक्स के साथ भी इंटू हो जाएगा तो ये हो जाएगा minus fourteen x, minus into plus thirteen हो जाएगा माइनस थर्टीन, फिर x के साथ में इंटू होगा तो ये हो जाएगा माइनस थर्टीन एक्स, फिर यहाँ पर है प्लस वन एटी टू, फिर इक्वल्स टू में है जीरो। अब हम इन दो में से कॉमन लेंगे तो देखिए इन दोनों में हमको x तो कॉमन दिखाई दे रहा है, तो दोनों में से हम x कॉमन ले लेंगे, है ना। X स्क्वायर में से x कॉमन लेंगे तो यहाँ पर बचेगा x, ठीक है। X स्क्वायर में से x बाहर ले लिया तो यहाँ पर x बच गया, फिर माइनस फोर्टीन एक्स में से x बाहर चले गया तो यहाँ पर बचेगा फोर्टीन, है ना। अब यहाँ पर माइनस है तो माइनस लगा लेंगे, ठीक है। अब हम 13 एंड 182 में से कॉमन लेंगे, ठीक है। तो आपने याद रखना है कि 13 इंटू फोर्टीन होता है 182, तो आपने याद रखना है कि 13 इंटू फोर्टीन होता है 182। अब देखिए यहाँ पर भी 13 है, यहाँ पर भी हमको 13 दिखाई दे रहा है, तो जब हम 13 कॉमन लेंगे, ठीक है, तो माइनस थर्टीन में से माइनस थर्टीन यहाँ पर बाहर कॉमन चलेगा तो यहाँ पर बचेगा x, अब देखिए यहाँ पर प्लस है, अब प्लस में से हम माइनस बाहर कॉमन ले चुके हैं। जब भी ये वाला साइन माइनस का होता है तो यहाँ पर माइनस आता है और ये वाला साइन चेंज होता है। तो जब हम प्लस में से माइनस कॉमन ले लेंगे तो यहाँ पर माइनस आएगा, क्योंकि माइनस माइनस जब वापस से प्लस बन जाता है ना। अब देखिए 182 होता है 13 इंटू फोर्टीन, थर्टीन बाहर जा चुका है तो 14 यहाँ पर बच गया, तो यहाँ पर आएगा 14, इक्वल्स टू में जीरो तो है ही है। अब देखिए इस वाले टर्म में भी हमको x माइनस फोर्टीन दिखाई दे रहा है, इस वाले टर्म में भी हमको x माइनस फोर्टीन को दिखाई दे रहा है, तो हम x माइनस फोर्टीन को दोनों में से कॉमन ले लेंगे। यहाँ से भी x माइनस फोर्टीन बाहर चला जाएगा, यहाँ से भी चला जाएगा, ठीक है। तो देखिए x माइनस फोर्टीन यहाँ पर बाहर आ गया। अब जब इस वाले टर्म में से x माइनस फोर्टीन बाहर चला जाएगा तो यहाँ पर बचेगा x, यहाँ पर बचेगा x, यहाँ पर है माइनस फिर थर्टीन, ठीक है। अब देखिए ये तो बाहर जा चुका है तो यहाँ पर माइनस थर्टीन बचेगा, वो यहाँ पर हमने लिख लिया है ना। तो हमने x minus fourteen, x minus fourteen दोनों को यहाँ पर बाहर कॉमन ले लिया तो बच गया x माइनस थर्टीन यहाँ पर। आगे इक्वल्स टू में जीरो तो है ही है। अब देखिए हमने जो हमारा क्वाड्रेटिक इक्वेशन यहाँ पर था उसको यहाँ पर हमने फैक्टराइज कर लिया है। यहाँ पर दो फैक्टर्स उसके आगे हैं। अब हम पहले वाले फैक्टर को जीरो के इक्वल रखेंगे तो हमारे पास में x minus fourteen equals to zero यहाँ पर आ जाएगा, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, अब हम x को यहीं रखेंगे, माइनस फोर्टीन को उस तरफ लेकर के जाएंगे तो x इक्वल्स टू फोर्टीन ये हो जाएगा, ठीक है। अब हम इस वाले फैक्टर को भी जीरो के इक्वल रखेंगे जो कि है x माइनस थर्टीन, ये भी इक्वल्स टू जीरो हो जाएगा। माइनस थर्टीन को इस तरफ लेकर के जाएंगे तो x का वैल्यू आ जाएगा हमारे पास में थर्टीन, ठीक है। तो यहाँ पर x का वैल्यू आ गया फोर्टीन, यहाँ पर x का वैल्यू आ गया थर्टीन, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर हमने x का वैल्यू फाइंड आउट कर लिया। एक x का वैल्यू यहाँ पर हमारे पास में आया फोर्टीन, एक x का वैल्यू यहाँ पर हमारे पास में आया थर्टीन। चलिए अब हम सपोज कर, कर लेते हैं कि हमारे पास में जो दो नंबर्स हैं, जिन दो नंबर्स को हमने हमको ढूंढने के लिए कहा गया है, वो जो दो नंबर्स हैं, let two numbers be A and B, हम मान लेते हैं कि वो ए एंड बी हैं, ठीक है। तो ए प्लस बी हमसे कहा गया है कितना होना चाहिए, दोनों नंबर्स का सम होना चाहिए 27, तो ए प्लस बी होना चाहिए 27, ठीक है। अगर हम x का जो पहला वैल्यू है 14, ठीक है, इसको a सपोज कर लेते हैं, ठीक है। तो लेट a को मान लेते हैं 14, है ना। तो b हमारा कितना हो जाएगा, b हमारा हो जाएगा 27 माइनस फोर्टीन, क्योंकि a उस तरफ चल जाएगा तो 27 माइनस फोर्टीन हो जाएगा ना, तो b हमारा आ जाएगा 13। तो अगर हम x का ये वाला वैल्यू लेते हैं 14, है ना, तो हमारे पास में दूसरा नंबर हमारा b आ जाएगा 13। पहला नंबर 14 तो दूसरा नंबर हमारे पास में आ जाएगा 13। अब अगर हम x का ये वाला वैल्यू लेते हैं 13, है ना, लेट कर लेते हैं कि a हमारा कितना है 13 है, तो a प्लस बी कितना हो जाएगा हमारा 27 तो होना ही होना है क्योंकि दोनों नंबर्स का सम 14 है। तो a अगर हमारा 13 है, b हमें चाहिए तो 13 उस तरफ जाएगा तो b आ जाएगा 14। तो यहां से भी हमारे पास में एक नंबर आया 14, दूसरा नंबर आया 13, यहां से भी हमारे पास में एक नंबर आया 14, दूसरा नंबर आया 13। तो हम लिखेंगे therefore The two numbers are 13 and 14। तो ये आ गया हमारे पास में इस क्वेश्चन का फाइनल आंसर। हमने उन दोनों नंबर्स को फाइंड आउट कर लिया जिनका सम 27 होता है एंड जिनका प्रोडक्ट 182 होता है, क्योंकि अगर हम 13 प्लस 14 करते हैं तो 182 भी आता ही है, ऐड करने पर 27 भी आता ही है। तो ये आ गया हमारे इस क्वेश्चन का फाइनल आंसर।